जैने देबरिवन उम्मित करता हूँ कि आप सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे और अच्छे तरीके से अपने घर पर रखकर पढ़ाई बगरा कर रहे हैं किसी भी प्रकार की आपको कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी तो आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत हैं NTSC के आरंब बैच में जहां पर हम बेसिक मैट को भी कवर कर रहे हैं कि कई सारे ऐसे स्टेट्स हैं जहां पर बेसिक मैट के भी क्वेशन आते हैं साथी साथ नहीं भी आते होंगे तो आपके मैट वाले पोश्चन में दो-चार क्वेश्चन जैसे प्रॉफिट लॉस के SICI के रेसियो प्रॉपोश्चन के प्रॉब्लम बेच डाउन एज एज प्रॉब्लम बेच डाउन वर्क टाइम एंड स्पीड इन सब सारी चीजों पर आते हैं तो उसी के लिए मैंने एक और सीरी शुरू की है आपके लिए बेसिक मैट की सीरी जिसके दो चैप्टर हम लोगों बेसिक मैट का परसेंटेज अगर आपको परसेंटेज आ गया परसेंटेज के सवाल लगाने आ गये परसेंटेज का आप अच्छे तरीकी से सीख गये तो आपको आगे आने वह चैप्टर प्रॉफिट लॉस एसाई सी आई रेसियो एंड प्रोपोर्शन मिक्श्यर एलिग चुके होंगे तो आप अपने अंदर एक बहुत बड़ा मेजर चेंज पाएंगे कि हां यार आप कुछ चीजें अच्छी लग रही हैं कुछ चीजें समझ में आ रही हैं बिसिकलिए हर चीज के लिए फॉर्मूला नहीं रटना होता है कॉंसेट समझना होता है अगर चीज के लेक्चर में प्रॉफिट और लॉस को पढ़ा जाए ताकि आप बहुत अच्छे तरीकी से इसको सीख भी ले और चीजें आप से एक्जाम में भी हो पाएं और याद रखिए का मेरा मेजर मेरी मेरी ज्यादा ज्यादा कोशिस होगी कि आपको फॉर्मूला से ज्यादा और चीजे सिखाई जाए ठीक है और वह तभी आपको समझ में आएगी जब आप मेरा पॉसेंटेज वाला लेक्चर की होगे जो बच्चे पॉसेंटेज का लेक्चर की होगे उन्हें प्रॉफिट लॉस मेरा समझ में आएगा अधरवाइस वह बहुत परिसान होगे मैं पह जरूर से जरूर जोइन कर लें टेलीग्राम जोइन करने का तरीका क्या है आप डिरेक्टली सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम पर रैंकर्स एंटी एसी जब टेलीग्राम पर सर्च करेंगे रैंकर्स एंटी एसे टाइप करेंगे तो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा और उसक चलती है ntsc oriented चलती है साते साथ saturday प्लस संडे आपका off रहता है ताकि आप अपने revision और backlog को proper time दे सके ntsc के related जो भी information होती है उसकी एक अलग playlist बनी हुई है उसमें सारी वीडियो अविलेबल है इसके अलावा science की playlist math की playlist और reasoning की playlist अविलेबल है चीजों को आप वहां से कंप्लीट कर सकते हैं basic math जो यह class चल रही है इसकी भी आपको रिजिनिंग प्लेइलेबल है इन सब सारी चीजों की link आपको description box में मिल जाएगी वहां से चीज़े आप देख सकते हैं प्यारे बच्चों अगर आप हमारे बोर्ट की तयारी पूरे NTSC की तयारी बहुत अच्छे तरीके से कराएंगे उसकी चिंता आपको बिल्कुल नहीं करनी है ठीक है तो उसी की कड़ी में एक NTSC आरंब टेस्ट सीरीज है जो NTSC की तयारी बिल्कुल सीरियसली कर रहा है उन बच्चों को यह टेस्ट सीरीज जरूर जोइन करना चाहिए इसके लिए आपको 299 रुपए पे करने होंगे जिसमें आपको साथ पार्ट टेस्ट साथ फुल टेस्ट प्लस परसनल मेंटर सीप भी प्रवाइड किया जा रहा है फ्री ओप कॉस्ट परसनल मेंटर सिप ठीक है प्लस आपका बीच-बीच में जूम मिटिंग हुआ करेगा जिससे आपकी सिका नेी को परिध्यान दिया चाहएं उन साब सारी चीजों के बारे में इ contributed कि एक्जाम पूरे NTSC oriented होंगे प्री टेस्ट होने वाला है ठीक है तो इन सब सारी चीजों को जॉइन करिए एप डाउनलोड करिए रहें का स्लाइब मतलब है हम अपने रोज आसपास देखते हैं इंसान किस चीज के लिए काम कर रहा है फायदे के लिए मैं अपने किसी एक दोस्त से दोस्त के पास गया मेरा यह रहता है कि यार वह दोस्त के मुझे कुछ खिला पिला देगा मेरा फायदा हो जाएगा हर वेक्ति फायदे के लि मैं भी आपको समझाऊंगा कि हमारे यहां कैसे काम किया जाता है सारी चीज़े ठीक तो बेसिकली कच्छा क्लास 6 7 8 में प्रॉफिट लॉट डिसकाउंट पढ़ाया जाता है लेकिन वहाँ पर बहुत सारे फॉर्मूले के बारे में हमें पताया जाता है ठीक है लेकिन मैं कोसिस करिएगा जैसे यह एक दुकान्दार जो आप स्पास आप एक किराने की दुकान पर गहे यह आपके किराने की दुकान के दुकान दार है ये सपोच कर यह चीनी कितने रुपय किलो चीनी बेच रहा है 40 रुपया पर केजी ठीक आप आएं यहां से इनकी यहां से चीनी खरीद लिए यह चीनी कितने रुपय के लोग बेच रहे हैं बेचने का मतलब यह बेच रहे हैं मतलब यह सेलिंग प्राइज है सेल का मतलब होता है देखिए अभी सब कुछ समझाओंगा सीपी एसपी प्रॉफिट लॉज डिसकाउंट मार्क्ट प्राइच सब कुछ लेकिन पहले कहानी समझें एक व्यक्ति है एक दुकानदार है जो चीनी बेच रहा है कितने पर 40 रुपया पर केची पर आप यहां पर क्या कर रहे हैं आप चीनी खरीद रहे हैं क्या कर रहे हैं चीनी खरीद रहे हैं तो आपके लिए यह क्या है कॉस्ट प्राइच है ठीक है आप सपोज कर यह चीनी कितने पर खरीद रहे हैं आप चीनी खरीद रहेंगों 40 रुपया पर केची पर यह जो दुकान कि दुगानदार ये चाओ और सीक्यां रूपय किलो लेकर आए ये चीनी लेकर आया है और थालर 20 पर 105 साँ मलबंने जो दसफिर मेरा फिर्सक्राप्राइब कोई बात मेरी बात ध्यान से फिर से सुनिए मैं यहां पर इस व्यक्ति को एक frame of reference ले रहा हूं इस व्यक्ति पर ध्यान देंगे सिर्फ यह व्यक्ति गया कहीं से खरीद कर लाया 35 रुपया किलो चीनी तो यह 35 रुपया प्रती किलो क्या हुआ मतलब जितने पर व्यक्ति खरीद कर लेकर आया यह दुकांदार तो सीपी चीनी का कितना हुआ 35 रुपया प्रती किलो अब इसी चीनी को यह 40 रुपया किलो पर बेच रहा है तो यह क्या हुआ और которой is खरीदता है जैसे इस्दि तो वह जो प्राइस पर मैंने खरीदी वह मेरी लिए कॉक्स्ट प्राईज जिस चीचंस पसको कितने रुपया किलो बेचे बहा किसी मिल मतलब विक्रैम्स उस्केंगे अब यहीं मैं बात कुनों इस व्यक्ति के रस्पेक्ट में इस व्यक्ति के लिए 40 रुपया प्रती के जी क्या है इसके लिए यह कौश्ट प्राइज यह जो व्यक्ति खाना खाने के लिए चीनी खरीदा है इसके लिए तो भाइस चीपी यह 40 रुपया प्रती किलो अगर माल दिया तो यह 40 रुपया किलो क्या हुआ यह अब SP हुआ इस बंदे के लिए फ्रेम आप रिफ्रेंस को समझेगा CP इसके लिए क्या हुआ यह हुआ इसके लिए CP क्या हुआ यह हुआ मतलब कहने का यह मतलब है कि CP और SP जो होते नो उस व्यक्ति पटिपेंड करते हैं किसको आप प्रेम प्रेफरेंस मान रहे हैं ठीक अगर मैं इस बड़े वाले दुकांदार की बात कहूं तो इसके लिए कि यह और किसी बड़े दुकांदार से खरीद कर लाया होगा हो सकता है यह 32 रुपया कि लिए 32 रुपय क्या है अब इस बड़े वाले दुकांदार को कहोंगे तो इसके लिए यह चारी चीजे दुनिया में चलती रहती है किसी के लिए किसी के लिए सब्सक्राइब आप बेच रहे हो तो वह ऐसफी प्राइज है अगर आप खरीद रहे हो तो वह कोश्ट प्राइज है यह उम्मीद करता हूँ कि यह कॉंसेट्ट समझ में आया हो गया अब बात करते हैं प्रॉफिट और लॉस की मतलब होता है लाब इसका यहां profit चल रहा है आपके जीवन में profit क्या होता है जैसे आप कोई समान CP cost price खरीद कर लाएं 100 रुपया पर ठीक है अब आपका profit कब होगा जब आप CP से ज्यादा पर इसको बेचेंगे बाई साब आपने 100 रुपया का खरीदा आप आप उसको कम दाम पर बेच देंगे तो आपका फाइदा कहा से होगा आपको जो पैसा ज्यादा मिलेगा तो वही आपका SP होगा ठीक है तो वही आपका profit होगा मान लिजिए आपने इस वर्ष्टू को 120 रुपया का बेच दिया तो 100 रुपया से बढ़ा कर कितने का बेचा 120 मतलब कितना बढ़ाया 20 रुपया यह आपकी जेब में आया यह क्या हुआ प्रॉफिट हुआ प्यारे बच्चों तो प् price पर खरीदा उसको घटा दिए अब loss कोई बात करते हैं मान लिजिए आपने इसे वस्तू को 100 रुपय करेदा और बेचा कितने पर बेच दिया 90 रुपय Pal ऑई साब 100 रुपय लगा कर तो आपने खरीदा बेच दिया 90 पर तो बाई साब 100 में खरीदा 90 पर बीचा था आपका यहां पर घाटा हो रहा है ना आपके जेब से पैसे चले गए समझ दीजिए आपका 10 रुपय का नुकसान हो गया तो लॉस क्या होता है लॉस इक्वाल टू तो cp-sp रटना कुछ नहीं कुछ भी रटना नहीं यह नहीं कि sp-cp profit होता है cp-cp समझ यह समझ तो cp क्या हुआ यहां पर 100 हुआ माइनस SP क्या हुआ 90 हुआ यह हो गया 10 रुपय मतलब 10 रुपय का आपका क्या हुआ है लॉस हुआ है CP और SP समझ में बहुत बढ़ी है आगे बढ़ते हैं एक एक concept को लिखते चलिएगा समझते चलिएगा पयारे बच्चो अगर मैं आपे कहूं कि एक व्यक्ति कोई समान नवभ के खरिद कर लाता है प्रतिदा एक बढ़ो को वह SP 1 कितने पर बेचता है 100 रुपए पर पर या जह कि suo रुपेबर और ऊसरे बाल बॉक कितने पर बेचता है 80 रुपैबर अब आप बताइए किस मिर उसका लॉस हो रहा है कि इस कंडिशन में उसका फायदा हो रहा है तो आप आपके लेखि ग्राइदा का बेच रहा है तो इस condition में इसका profit हो रहा है क्योंकि SP ज्यादा है तो जब भी आपका CP से SP ज्यादा होता है it means SP is greater than CP तो उस condition में आपका profit होगा उस condition में आपका फाइदा होगा तो profit equal to क्या होगा SP minus CP SP equal to hundred minus CP equal to 90 तो यह सेकेंड कंडिशन की बात करें SP 2 की बात करें तो यहां पर हम देख पा रहें कि CP ज्यादा है SP से अब जो है वह SP कम है CP से तो ऐसी condition में आपका घाटा होगा भाई पैसा आप कम के बेचोगे तो आपका बिल्कुल घाटा होगा तो लॉस कैसे निकालोगे जितने पर खरीदे उतमेंसे जितने पर खरिदा और कितने में बेचा उसमें गठा दीजिए 90 का खरीदा था भाई 80 में बेचा आपने 10 रुपया का आपका घाटा हो गया यह लॉस यह आपका प्रॉफिट ठीक है एकदम बेसिक नॉलिज समझ में आए लॉस और प्रॉफिट का अब थोड़े से टीपिकल सवाल पी जाओंगे मैं कुछ सवाल दूँगा आपको अब वहां से चीजों को समझने की कोसिस करेंगे अच्छा एक और चीज कि यह सारी चीजे किस पर डिपेंड कर रही है कि सीपी किसी चीज का क्या है मतलब अगर आपका सीपी आपको पता है त लेकिन पहले मुझे यह तो बताओ कि आपने खरीदा कितने का था तभी तो मुझे पता चलेगा कि आपका प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ मतलब आप अलग अलग प्राइज पर बेच सकते हैं बट आपने खरीदा तो एक ही दाम पर होगा ना ऐसा तो नहीं यह एक बल् रुपीज 900 मतलब एक आदमी को प्रॉफिट होता है और उसी सेम चीज को वह सेल करता है 100 रुपय का तो उसका घाटा होता है ठीक है मतलब 900 का बेचेगा तो उसको फाइदा होगा और 100 रुपय का बेचेगा तो घाटा होगा तो बताइए कि वह CP कितना है मतलब याद रखि को थोड़ा सा मैंने इंग्लिस में प्रॉफपर नहीं लिखा मैं कहानी आपको फिल से बता देता हूं जैसे आपने किसी सामान को 900 रुपया का बेचा तो आपको कुछ फायदा हुआ दूसरी के अब आप उसी समान को 100 रुपय में बैच रहे हो तो आपका घाटा हो रहा है इतल्मिल CP ज्यादा है तो CP मैंसे आकर आपने SP को घटाया 100 रुपय को तो आपको लॉस मिल गया एक बात इसने ये भी कहिए कि दोनों कंडिशन में ये जो प्रॉफिट और लॉस हो रहा है वो सेम हो रहा है प्रॉफिट इक्वल टू लॉस हो रहा है तो यहां से हम कह सकते हैं कि 900 माइनस CP इक्वल टू CP माइनस 100 या फिर हम इसे कह सकते हैं CP को उस साइड लेकि जाए तू CP कितना हो जाएगा 1000 तो यहां से हमें क्या मिला प्रॉफिट और लॉस दोनों सेम दिया गया है तो आप यहां से CP निकाल लिए कैसे निकाला आपने CP 500 आया अब इसको रखके देख लिजिए 900 का आपने बेचा 500 रुपया का खरीदा था तो आपको 400 रुपया का फायदा हुआ ठीक है 900-500 अब वही चीज 500 का खरीदा था का 100 रुपया का बेचा तो आपको 400 का घाटा हुआ तो यही सवाल था ठीक है एक और सवाल रखता हूँ सवाल आपके सामने हैं प्यारे बच्चो कोई भी चीज आपने 1800 रुपया की बेची तो आपको जो भी प्रॉफिट हुआ वह बराबर है किसके अब उसी समान को अगर आप 500 रुपया में सेल करते हो तो वह लौस का चारगुना की बराबर है मतलब समझेगा माद लीजी जब भी आपके दिमाग में प्रॉफिट आएगा तो एटमिंस हम चीजों को महंगा बेच रहे हैं महंगा बेच रहे मतलब हमारा स्पी ज्यादा है तो 1800 रुपया का स्पी है इतने पर बेच रहे हो माइनस सीपी किया है अब यह किसके बराबर है 500 रुपया का सेल करने पर तो लॉस हो रहा है एटमिंस सीपी जयादा होगा तो दो सीपी माइनस 500 लेकिन यह जो लॉस आरहा है इसका चार कुना इसके बराबर है तो यहां पर चैर से मैल्टिप्लाई कर दो बस अब शॉल कर दो अटारफ सो माइनस सीपी इक एकोल टू और सीपी माइनस दो हजार इ तो जितना भी लॉस होगा उसका च्यार गुना इस प्रॉफिट के बराबर होगा इस चीज को आप मिला भी सकते हैं यह कॉंसेप्ट समझ में आया बहुत बढ़ी है अब हमारा नेक्स टॉपिक है प्रॉफिट परसेंटेज सीखने का और लॉस परसेंटेज सीखने का प्यार प्रॉफिट परसेंटेज कैसे निकाला जाता है जिसे मानली जी आपने कोई सौ रुपए का कोई समान खरीदा और उसको कितने पर बेज दिया 120 के तो आपका 20 रुपए का फाइदा हुआ है लेकिन यह 20 रुपए का फाइदा किस चीज पर हुआ है आपके 100 रुपए पर सौरी सीपी पर ही तो मिला है सीपी पर यह सीपी है यह आपका एसपी है यह आपका प्रॉफिट है ठीक है तो प्रॉफिट परसेंटेज क्या होता है जनरली आप फॉर्मुला आप देखे कि अपनी किताबों में तो इस तरह से लिखा रहता है एसपी माइनस सीपी अपॉन CP into 100 ठीक है यह होता है profit percentage clear है मतलब पहले तो आप profit निकालेंगे profit को CP के respect में 100 से multiply कर देंगे तो आपको percentage मिल जाएगा इसी तरह loss भी होता है अब कोई समान आपने 100 रुपय का खरीदा आपने उसको 90 रुपय में बेज दिया मतलब 10 रुपय का आपका घाटा हुआ है यह आपका CP है यह आपका SP है तो आपका घाटा कितने का हुआ है 10 रुपय का तो 10 बटे 100 into 100 100 से 100 गया मतलब आपका 10 percentage का loss हुआ है तो loss percentage का formula क्या होता है आप formula याद करना चाहते है याद कर लिजिए हला कि जब मैं आपको तरीका बता दूंगा तो आपको इसकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमेशा चीजों को किसके respect में देखा जाए भाई आपका पैसा कितना लगा था 100 रुपय लगा था आपने 90 रुपया के बेज दिया आपका 10 रुपया घाटा हुआ है तो यह 10 रुपया किसके respect में कितने percentage तो 10 रुपया आपका उसी CP पर चेक्षक किया जाएगा कि आपने कितना पैसा लगाया था उसी के recording तो इसलिए CP के respect में हम देखते हैं इसलिए loss percentage यहां से इस तरह से आएगा यह तो बात होगे अब मैं आपको चीजे सिखाऊंगा एका question लगाते हैं प्यारे बच्चों आपके सामने एक सवाल है किसी भी चीज को 16 100 रुपया पर sell करने पर हमें जो profit होता है वह बराबर है अगर उसी चीज को हम 12 100 रुपया का sell करें तो जितना हमें loss होगा तो इतना तो आपको concept अभी थोड़ी देर पहले सिखाया था अब लेकिन इसमें आपको निकालना है loss percentage ठीक है loss percentage आप से पूछा गया है तो प्यारे बच्चों कोई चीज 16 100 रुपया पर sell की जाड़ी इट मिंस उसका selling price ज्यादा होगा किस से सीपी से तो 16 100 माइनस CP किसके बराबर हो कि वेलू के आजाएगी 1400 रुपय इट मिस उस सामान को 1400 रुपय में खरीदा गया था 16 रुपय बीचा जाएगा तो हमें profit होगा और 1200 बीचा जाएगा तो loss होगा अब हमें loss percentage निकालना है तो हमें loss पर ही काम करना पड़ेगा तो आपको काम कहां करना है यहां पर करना है इस कर देजिए solve हो गया कोई formula रटना पड़ रहा है क्या नहीं समझ लिए तो नहीं रटना पड़ेगा दो बटे 14 इंटू 100 यह आ जाएगा आपका 100 by 7 या फिर हम इसे कह सकते हैं 14 है दो बटे 7 percentage यह आपका answer आ जाएगा बहुत बढ़िया से समझ में आया होगा ठीक है आराम स कोई दिकत कोई परिशानी बिल्कुल नहीं हो रही है प्यारे अगर आपको कहीं लिखा रहे है इतना परसेंटेज आपको प्रॉफिट हो रहा है तो क्या आप मेरे को पकड़ के चलना आपको बेसिग मैं बहुत बढ़िया सिखा दो इजा मैंने आप से कहा कि इस इंसान को 20 percentage का profit हो रहा है अब आपसे मैं पूछाँगा कि CP और SP बताओ मैंने कहा इस इंसान को 30 percentage का loss हो रहा है इस इंसान का CP और SP बताओ मैंने कहा इस इंसान को 55 percentage का profit हो रहा है इस इंसान का CP और SP बताओ तो जब भी आपको अच्छी परसेंटेज आए ना आप अपने दिमाग में एक बेशिक क्या क्या कि मान लेते हैं वह इंसान सो रुपया का कोई चीज खरीदा तो उसका बीस परसेंटेज का प्रॉफिट हो रहा है तो वह व्यक्ति उस समान को अगर मान लेते हैं कितने का खरीदा सो रुपया का खरीदा तो वह सेल कितने का कर रहा होगा एक सो बीस रुपया अरे भाई अब इसके रेस्पेक्ट में जो भी सीपी आपके क्वेश्चन में होगा वह आप निकाल सकते हो लेकिन यह चीज सही है अगर उसका बीस परसेंटेज का प्रॉफिट हो रहा है इज्मिलस उसका सो रुपया कश्षोपी होगा और एक सो बीस का ही आप मान सकते तो जब भी आपका एजी परसेंटेज आए तो आप सो रुपया मान लेना और आप काम कर लेना अगर मैं कहूंBeisЧто का लाउस हो रहा है तो सीपी और एस्पी कितना होगा तो तुम कहों गिभ कि आसानी से निकाल लो तो कहोगी यह 100 रुपया को वह खरीदा होगा और 55 रुपया प्राफिट हो रहा है तो 55 रुपया का ज्यादा बढ़ा कि इसको बेच रहा होगा 155 रुपया का बेच रहा है प्यारे बच्चो क्या यह सिंपल कॉंसेट समझ में अभी हम लोग यह तो अच्छी अच्छी परसेंटेज है तुरंत आप प्रॉफिट को 100 रुपया के रस्पेक्ट में निकाल ली है लेकिन अभी हम खराब खराब परसेंटेज को कैसे करेंगे वह भी सिखेंगे उससे पहले कुछ सवाल करते हैं प्यारे बच्चो मैंने आपके सामने दो सवाल रखे हैं अगर कोई सामान है बीस परसेंटेज के लॉस पर बेचा गया और वह प्राइज कितने पर बेचा गया 16000 रुपय पर तो पता करिए को खरीदा कितने गया था तो प्यारे बच्चों कभी भी फॉर्मूला उम्ला की चक्कर में मत पढ़ना 20 परसेंटेज लॉस का मतलब यह सिंपल साधार परसेंटेज दिख रहा है इट मिंस आप लिखना ऐसे सीपी और यहां लिखना सीपी अब यहां पर माल लेना आप सो तो परसेंटेज लॉड मतलब एसीरुपें cp और sp लिख लिख लिनाज से अगर सिंपल पसेंटेज है आप सो रुपय खरीदा गया होगा 80 kuin यहां पर बनेगा अब यह 16000 पर बेचा गये मतलब यह아서गी है यहला कम क्लूए ऑसे जो हैं यही हे वह 10000 . तो एक किसके ब्राबर होगा कहोगे 1 जो गाव या 2,000 तो बस आपका काम हो गया एक एक दो हजार के ब्राबर है तो 100 रोसीओ किसके ब्राबर होगा कहोगे 20,000 बहुत बढ़ी है बाइस CP मिल गया तुरंट हमें क्या हमने कोई formula use किया कोई formula use किया बिल्कुल नहीं इसी तरह आप इस सवाल को लगाई है if a product sold on 30 percentage profit it is brought on 10,000 रुपया मतलब कोई भी सामान 10,000 रुपया का खरीदा गया और उसे 30 percentage profit पर बेच दिया गया on what price it is sold मतलब 30 percentage का profit हो रहा है CP और SP में क्या relation लिखोगे 100 रुपया का खरीदा गया होगा 130 रुपया का बेचा गया होगा अब यह CP जो है वो कितना दिया गया आपको 10,000 रुपय दिया गया है मतलब यह 100 का कितना गुना है कहोगे भी यह 100 गुना है मतलब एक बराबर 100 दिया गया है 130 बराबर किसके बराबर होगा इसमें भी 100 का multiply कर दो यह भी सहाब इतना हो जाएंगे 13,000 रुपया आसान था तरीका समझ में आया बढ़िया समझ में आया तो अगर आपने अभी तक वीडियो को अभी यहीं पर रोक के थोड़ा सा वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर चै कॉंसर्ट देने वाला है बहुत सारी चीजिए मैं सिखाने वाला वीडियो को पाउच करिए एक बार पढ़िए चलिए मैं पढ़ाता हूं इसको 40 परसेंटेज का लॉस हो गया कितने का लॉस हो गया चालीश परसेंटेज का लॉस हो गया या अब वो चाहराने यह मुझे यह सॉधाल पसंद मृत मैंट और cookedर देंका कर चाहरा हूं मेरा चलिश परसेंटेज का मुझे बंचेशं कर लगॉस प्रित कंमाना है मुझे कंना मोधे बीस परसेंट कंस 대atif कि मुझे बीस परसेंट क उसे कार्डिंग हम बताते हैं कि इतने पर बेचो तो तो तुम्हारा फायदा हो अब यह सारी चीजे कैसे पता चलेंगे पता चलेंगे प्यारे बच्चों आपको क्या क्या दिया गया है 40 परसेंटेज लॉस पशेंटेज लॉस का मतलब आप क्या लिख सकते हों seep और sp क्या убख सकते हों और है तो फाइदा हो जाएगा अगर लॉस हो रहा है तो साथ रूपया का बीचेगा कितने का बीचेगा साथ रूपय का मतलब सौ रूपय का खरीदा साठे रूपय का बेज़ दिया तो इसका 40 रूपय का लॉस हो गया मतलब 40 परसेंटेज का लॉस हो गया अब यह साथ किसके बराबर है 14400 अब सौ का बता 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 यह अब साथ जो है वह 14400 का बराबर है तो एक किसके बराबर होगा कि 240 के ब्रावर होगा 240 के ब्रावर तो अब सीपी पता लगा सकते हो कितना होगा 24,000 रुपय सीपी मतलब उस व्यक्ति ने 24,000 का वह प्रोड़क्ट खरीदा 14,400 का बेच लिया तो उसको इतना लॉस अब वह 20% कमाना चाहता है मतलब उसका सीपी जितना भी होगा 100 अब कितना होगा 1248,400 चार 1224,400 चार 28 अब वह कितने का बेचेगा 28,800 का तब जाके उसको स्वांतो ना मिलेगी भाई साब अब ठीक हूं है अब मैंने 24,000 का खरीदा था अब मैंने 28,800 का बेच दिया मेरा काम सही है मतलब आपने यहां से कॉनसेट्ट क्या सीखा आपने यह सीखा कि आपको actual CP पता होनी चाहिए कि आपने खरिदा कितने का था खरीद आपने खरीदा जितने का था हो पता चल गया तो कोई भी दलित बीखना या कोई भी profit पर भीचना या कोई भी लॉस पर भीचना या आप संब लोगी तो actual आपको CP निकालने कि हर question में सही सही तरीके से जरूरत है ठीक चलिए I hope यह concept आपको समझ में आया होगा प्यारे बच्चों अगला concept जो हमारा है यह मैं आपको सिखाऊंगा थोड़े अच्छी चीज़े अब यहां पर हम सीखने वाले हैं direct CP और SP का relation या ratio कह सकते हैं अगर आपको profit percentage दिया हो प्र या मैं मन आपको दे दिया गया 20 percentage profit या फिर आपको दे दिया गया 10 percentage loss या फिर आपको दे दिया गया 30 percentage profit आपको दे दिया गया 15 percentage loss अब मैं आपसे पूछ रहा हूं कि SP और CP का ratio बताएए SP और CP का ratio बदाईए 20 percentage profit को आप fraction में लिख सकते हैं क्या बिलकुल एक बटे 5 एक बटे 5 में आप ये profit कौन सा चीज है और कौन सा चीज CP है कौन सा चीज SP है ये आप सीखिए प्यारे बचों ये जो नीचे लिखा रहाता है ये होता CP आपने किसी चीज को 5 रुपय पर खरीदा और एक रुपय का profit हो रहा है तो ये है आपका profit अभी तक हमने ये relation लिखा हुआ profit और CP का ratio हम आप से मांग रहे है SP और CP का ratio ठीक है तो आपने 5 रुपय का खरीदा एक रुपय का profit हो गया पांच रेशियो का खरीदा है एक रेशियो का profit हो गया तो एक रेशियो जोड़ को दोगे तो ये छह रेशियो अपन पांच रेशियो आपका SP और CP का relation आएगा इस चीज को हम लोग हमेशा यूज करेंगे एसे लिखेंगे CP SP यहां लिखेंगे 5 यहां लिखेंगे 6 यहां लिख देंगे कि यहां बाई एक रेशियो का profit हो रहा है अगर मैं आपसे profit percentage पूछू तो आप लिखो कि कि SP और CP का क्या relation है तो आपका होगे 10 रुपय का खरीदा गया एक रेशियो का loss हो गया तो 10 माइनस एक करेंगे तो यह 9 बटे 10 आएगा 30 percentage profit का मतलब होता है 3 बटे 10 यह क्या है यह profit है यह आपका CP है अब आपका SP का कहा ratio हुगा है यह हुगा 10 और 10 तिन 13 यह क्या हुगा 13 बटे 10 इसी तरह 15 परसेंटेज loss का मतलब होता है 15 बटे 100 पांस तहीं 15 बीस तो यह क्या हुगा यह profit यह loss 3 बटे 20 आपका profit और CP का ratio है अब मैं आप से पूछ हूँ SP और CP का ratio तो भाई यह profit है तो नीचे आपका 20 आएगा और profit को SP में add कर देंगे तो आपका SP मिल जाएगा 23 बटे 20 इसको आप इस ratio में लिख कर question को बड़े ही आसानी से solve कर सकते हो अब मैं आपको तरीका बताऊंगा ठीक है चलिए प्यारे बच्चों वह तो इजी इजी था अब मैं थुड़ा सा आपको फ्रेक्शन जो है जो परसेंटेज जो है वह थोड़ तफ अगर लिख दूं तो क्या आप उसको CP का ratio निकाल के बता सकते हैं बिल्कुल भाई हम बता सकते हैं क्योंकि हमने सकते हैं SP और CP का ratio अगर मैं आप से पूछू तो आप लिखोगे अब लॉस हो रहा है तो CP अगर 8 होगा तो SP कितना होगा एक कम होगा इसी तरह 1468 में मतलब यह कितना होता है एक बटे साथ होता है प्रॉफिट हो रहा है तो यह नीचे साथ होगा तो उपर आठ होगा च्छ 24 चार शो तो कितना आजाता है यह 4034rent 400 400 Sir को काटा तो 900 बटे साथ इंटो लिजै यह आ सांट तो अगर मैं प्रॉफिट की बात रहूं यह अगर यह साथ है तो यह कितना होगा 11ट SP और CP इसी तरह 53 सही 1 बटे 3 यह कितना होता है 3 पचे 15 3 तरिके 9 3 तरिके 9 और 3 पचे 15 169 सही 1 बटे 3 और यह percentage loss यह हो जाता है 160 बटे 3 इंटू 1 अपन 100 तो यह हो जाएगा 0 से 0 कर जाएगा 2 अठे 16 दो पचे 10 आठ बटे 15 हो जाएगा आठ बटे 15 का लॉस हो रहा है तो यह 15 का खरदा है 15 में से 8 गट आएंगे तो यह साथ SP और CP कुछ इस प्रकास से होगा प्यारे बच्चों कुछ कुछ चीजे क्लियर होई होगी कैसे हम लोग percentage loss से हम SP और CP कर सकते हैं और अगर आपको यह method आ गया तो आपको कोई formula रटनी की कोई जरूरत नहीं है आप बड़े ही आसानी से questions को लगा सकते हैं चलिए आप मैं आपके सामने कुछ सवाल देता हूं उसको आप लगाईए मिरे साथ तब चीजे सम 2 है तो यह मतलब 22 की बार है 125 बटे 2 है पहले आप इसको fraction में convert कर यह नहीं याद है कोई बात नहीं कर लीजिए 25 25 25 125 मतलब 5 बटे 8 अब यह loss है ठीक है अब मैं आप से CP और SP का ratio पूछो तो आपको यह loss है तो यह अगर 8 का खरीदा तो 5 घटा दीजिए 3 का बेचा होगा ठी यह आपको 5 ratio की value दी गई है कितनी दी गई है 5 ratio बराबर 90 दिया गया है तो एक ratio बराबर कितना होगा 18 होगा कितना होगा 18 तो SP 18 त्याए 54 होगा 54 रुपय होगा CP कितना होगा 18 थे 144 होगा clear है क्या प्यारे बच्चो clear है क्या आपको दिया हुआ था loss दिया हुआ था loss आपका कितना हो रहा है 90 रुपय का हो रहा है मतलब 8 ratio में से 3 ratio घटाएंगे तो यह जो 5 ratio है वह आपके 90 के बराबर है तो आप अराम से सारी चीज़े ratio से calculate कर सकते है ठीक clear है चले तो अब हम and CP is 35 बटे 34 find the percentage profit on the articles अब आपको क्या दिया हुआ है SP upon CP की value दी गई है तो यह कितना दिया हुआ है 35 बटे 34 ठीक है अब आप से क्या पूछ रहा है percentage profit यह क्या हुआ percentage profit प्यारे बच्चों आप ratio से देखकर यह पता कर सकते हैं कि SP जो है वो ज्यादा है कितना ज्यादा है एक ratio ज्यादा है तो profit कितना ratio है एक ratio ठीक है एक ratio हम ratio में खेलेंगे और हम exact answer भी निकाल लेंगे तो हमें पता है कि profit percentage कैसे निकाला जाता है formula अगर आप कहोगे तो कहोग profit equal to एक ratio और CP का ratio कितना है 34 into 100 इसको आप solve कर लिजी यह कितना आएगा आप प्रॉक्स तीन के प्रॉक्स आएगा तब तीन percentage के प्रॉक्स होगा ठीक है profit percentage gain भी क्या होता है profit ही होता है gain मतलब फाइदा ठीक है profit तो क्या दिया हुआ है the ratio of the cost price and the sale price मतलब क्या दिया हुआ CP अपन SP दिया हुआ है ध्यान दीजेगा 49 बटे 42 ठीक है तो हमें क्या चाहिए होता हमें चाहिए होता यह हो जाएगा 42 बटे 49 कितना ज्यादा है तीन रेशियो ज्यादा है तीन रेशियो का हमने खरीदा कितने में था 49 रेशियो में इन टू हंड़र्ट कर दिजिए यह जाएगा 13 13 सते क्यान भी होता है साथ दसमुन च्यापाच आ जाएगा answer इसी तरह से question किये जाते है प्राफिट प्राफिट दे जाएगा स्वाल है अगर इसमें हंड्र स्टिप्लाइग करते तो हमें प्रॉफिट प्रॉफिट परेशिटेज मिल जाएगा बिल्कुल नहीं जब भी हम profit निकालते हैं तो हमारा नीचे क्या आता है CP आता है क्योंकि हम cost price के ही respect में चीजों को देखते हैं तो अगर हम CP की बात करें अगर देखो 7 रुपय का बेच रहा है 2 रुपय का profit हो रहा है तो CP कितना होगा पहरे बच्चों आपको मैंने बताया है कि profit हो रहा है तो SP माइनस CP इकल टू क्या होता है profit SP के value आपको साथ दी हुए CP आपको निकालना है profit आपको 2 हो रहा है तो CP इकल टू क्या होगा पाच रेसी होगा अब profit upon CP into 100 कर दीजिए आपको आ जाएगा profit percentage तो profit दो है CP आपका पाच है into 100 बीस दोना 40 percentage आसान था यहीं बच्चे गलती करते हैं वह SP में निकालने लगते हैं ठीक एन आर्टिकल इज मैनुफेक्च्चर्ट बाइस साथ सो बयालिस एंड जोल्ड पॉसा सो फांड लॉस प्रसेंटीज जोगा हमेशा आपको खेलना किसमें CP पर खेलना इतना याद रखिएगा इसको काटते हैं तो साथ से कटेगा क्या तो ये आ रहा है 300 बटे तिरपन तो अब इसको करिए 300 बटे तिरपन का मतलब 15 पचे 55 पचे हां पंद्र आजाएगा पंद्रत्याइं पैठादिस चार पंद्र पूच्छ पिछट चार सवाल किये जाते हैं प्यारे बच्छों if the cost price is 95% of the sale price समझेगा सवाल को समझेगा what is the profit percentage अगर cost price जो है वो 95% of SP तो CP upon SP आपको क्या मिलेगा 95 upon 100 इसको solve कर यह 19 आजाएगा यह 20 आजाएगा आपको हमेशा क्या चाहिए होता है एसपी अपॉन सीपी चाहिए होता है यह आपका 20 upon 19 आजाएगा तो बहुत कितने का हो रहा है कोगे एक रेशियो का हो रहा है बहुत परसेंटेज पूछ रहा है तो एक बटे कितने का खरीदे है उन्निस का इंट्व हंड्रेड तो हंड्रेड बाई उन्निस कितना आता है उन्निस पच्छे पंचान में पांच दस्मना दूच्छा आजाएगा आसान था थोड़ा ध्यान लगा करिए का सवाल नहीं तो बहुत दिक्कत हो जाएगी चलिए पर्षान पर्षेड एज चेयर रुपी सतर एंड इस्पेंड सत्रह रुपया और इस रिपेर पचास पईसा और इस कार्टेज इफ इस व्यूल्ड देचेयर सो रुपया फाइंड इस एक्स्पेंडिशर और मार्जिन अफ दे प्रॉपीड वाज प्यार बच्छों पहली बत एक्स चीज को समझे हमने कुर्सीखदिश सत्रह रुपया सत्रह रुपया इसके मरम्मत ने भी लगवा दिया है पचास पईसा बाड़ा लग गया अब टोटल कुरसी की कितनी कीमत हो गई कितने का खरिदे। अब सत्तर का नहीं रह गया उपीया साधास पैसा अब हो गया मेरे कुरसी का सीपी बेचा कितने कम है सव रुपया का फाइद हुआ साधे 12 ह रुपया उपीया का फाइदा हुआ इसे 10 नूर्य कर पैसा किसके रेस्पेक्ट में सतासी रुपया पचास पैसा गलती कोई बच्चा नहीं करेगा नीचे सौ लिख देगा यह गलती करोगे तो फस जाओगे ठीक चल इंटू हंड्रिड कर लो कर लिए तो भाई साहब यह कटेगा कैसे साथ से एक बटे साथ तो यहां पर कितना आ रहा है यहां पर कोगे बहिया सौ बटे साथ आ रहा है तो चौदा सट्य अठानवे चौदा है दस्मना तीन जीरो बारह दस्मना पांच जीरो वाले ना बहुत बड़ी गलती करेंगे ख्याल रखेंगे कि आप सीबी पर ही प्रॉफिट परसिटेज लॉस परसेंटेज निकाल पाएंगे आपने कितने का खरीदा यह मैटर करता है कितने का बेचा उससे अब प्रॉफिट निकाल लीजिए लॉस निकाल लीजिए ठीक डन है प्यारे बच्चो बहुत बड़िया नेक्स सवाल राहूल हैड 200 मेंगो राहूल के पास दो सवाम है ही सोल्ड थर्टी मेंगोज ही सोल्ड थर्टी मेंग पचीस परसेंट के लाप पर भीजता है चालिस मेंगो जो बीस परसेंटेज के लॉस पर भीजता है ठीक है ध्यान दीजेगा तीस मेंगो बीस परसेंटेज के लॉस पर चालिस मेंगो बीस परसेंटेज के लॉस पर साथ मेंगो दस परसेंटेज के लॉस पर बेचता है और 100% के profit पर वेजता है 40 मेंगो 20 25 चालिक को 20 पराउस पराफिटा। प्लस 20 मेंगो को 10 परेजता याद रखेंगा अब एक्कॉल टु क्या gone 200 मेंगो पर प्रफिट पॉसंटेज थे पॉस्अ कर लीजेगा 25 भी साभश घंट ओहर रहा है थो जोड़ दीजे 600 फॉस हो तुर दीजे RJ। नुक्सान हो रहा है बस अभी स्कू शूंभ कर लीजे ये क्या हो गया गया थेस्टोपचाहं से 100 बज गया चौधИलट प्रीट कॉतलिदन प्राइब कितने प्रोफित हो रहा है प्रोफिद्ध से इसका इसे कि चाटेगा उपर कितना है है 145 तो पांच त्याय पंद्रह नहीं पांच दूना दर्स पांच नौव पैतारीस उन्तिस बटे क्या आ जाएगा उन्तिस बटे चार अब यह उन्तिस बटे चार आ रहे है इसको में प्रॉफिट परसेंटेज में कल्कुलेट करना है तो इन्टू क्या कर देंगे सब्सक्राइब यह परसेंटेज ही आ रहा है तो यह हो जाएगा चार सते 28 चार एक्कम चार 281 बटे 4 तो साथ सही यह बटे फिर इसलिए आएगा क्योंकि ये सब्सक्राइब दीए इसको फिस्सक्राइब अगली वीडियो जो प्राफिट लॉस की रहीटता है वहां पर He spent 2000 on the repair of all cycle He sold 5 of them 7500 and remaining 1500 Then the total profit loss बहुत आसान सवाल होते हैं 10 cycle 500 का खरीदा मतलब 5000 रुपया खरीदा ठीक है 2000 रिपेर पे लगाया तो 2000 लग गया अब यह total इसका CP मिल गया कितना मिल गया 7000 रुपया अब बेच कितने का कैसे कैसे रहा है 1500 की 5 cycle 10 cycle खरीदा है और प्लस 5 cycle 500 का बेच रहा है तो यह हो गया 525 735 दूर्शाथिस यह हो गया 525 525 दूर्शाथिस 50 500 714 153 516 600 रुपया का बेच रहा है 7000 का खरीदा था तो भाई 500 का लास हुआ कितने का खरीदा 7000 का इंटू हंड्रेड काम खत्म जीरो जीरो साथ साही एक बटे साथ का लास हुआ है भाई 500 रुपया का लास तो हो रहा है ठीक है कलियर बहुत बढ़िया चलिए नौवा सवाल एम मैं बोट 20 डेजन एक्स फोर 720 रुपया एक आदमी जो है वो 20 दर्जन अंडा खरीचता है 720 रुपया में What should be the selling price of each egg if he wants to make a profit of 20% ध्यान से समझेगा इस सवाल को बड़ा मज़ा आने वाला है अंडे की बात है भाई साब 20 परसेंटेज इसको प्रॉफिट चाहिए 20 परसेंटेज प्रॉफिट चाहिए का मतलब एक बटे पांच प्रॉफिट मतलब अगर यह पांच का खरीदा होगा तो यह 6 का बेचेगा यह CP है यह SP आई यह खेलते हैं रेशियो में मतलब प्यारे बच्चों यह 720 रुपया का खरीदा है मतलब पांच रेशियो ब्राबर 720 तो एक रेशियो ब्राबर कितना होगा पांच एककम पांच पांच चकात तीस पांच जवका बीस तो यह क्या न गल्टी कर दिया लुक्चा तो अब थोड़ा स्झाई लग रहे हैं 144 वराबर एक रेसी हो तो 6 से मल्टिप्लाई कर तो 64 24 दू आया कैरी 64 24 दो 26 दू आया कैरी च्हेकम च्छटो आठ आठ सो चौट रुपय का बेच रहें लेकिन आप से क्या पूछ रहा है आप से पूछता है कि सेलिंग प्राइज आप इच एक प्यारे बच्छो एक दर्जन में 12 अंडे होते हैं एक डर्जन में 12 अंडे तो बीस दर्जन में 240 अंडे तो भाई साब चाचोग का 24 चाचोग का 24 यह आगया चालीस ठीक है और काटते हैं चार से कट जाएगा 14 में 40 हा चाहते हैं 12 और चाचेंग 24 तीन रुपय साथ पैसा बढ़िया सवाल था मजह आ गया बहुत बढ़िया ड़िया क्या अजि डर्ण है क्या जी चल करने सबढ़गा दो तुरल एवाच कोश्टिंग 120 रुपया वाज सोल्ड एड़ लॉस पंद्रह परसेंटेज दसेलिंग प्राइज पंद्रह परसेंटेज का लॉस का क्या मतलब होता है तीन बटे 20 का लॉस अब बीस रुपया का खरीदा गया है 17 का बीचा गया अब यह बार-बार में सही नहीं सब्सक्राइब और 6 तो 176 का 102 विल भी यूर ऐसे चुट्कियों में ऐसे सवाल लगाए जाते हैं सीख रहे होगे तुम परसेंटेज करके आया होगे तो तुम्हें चुट्की में लगेंगे मैं ब्रॉट बॉट इसाइकिल पांसो साथ हाउ मच कितने का बेचना चाहिए द पन नौ चंग चवववन नौ पचे पैतालीस पैतालीस पाच पाचास पांसो चार रुपय का बेचेगा तो उसका दस परसेंटेज का लॉस होगा इस शॉपकीपर सेल्स अन आर्टिकल आप साड़े बारह परसेटेज का इप सेलिंग प्राइज आप 990 कॉश प्राइज ब सेल्स यह ब्राबर 110 808 एंसर ऐसे चुट्टियों में सवाल लगाना सीको इसक्ति पर सेल्स अन आटिकल आप चाही एक पूटे चाहर इस तो अए से तेजी से कल्कुलेशन करना सीको तो शोला पंदर इस सेलिंग प्राइज आड़तालीस सो क्या हो रहा है लास हो रहा है न ठीक है 24 24 25 25 से काटा 100 सही है 16 बटा 15 यह 48 सो के ब्राबर है 15 तिया 45 15 दुना 30 16 से गुड़ा करो 16 दुना 32 तीन आया कहरी 16 मज़ा आया जी मज़ा आया कैलकुलेशन सी करो मेरी तरह है इसका तीन सो आजाया जी एंसर मज़ा आ रहा है बाइस सेलिंग प्राइस तीन सो बावन प्राइस प्राइस बारहा परसेंटेज का लॉस सो रुपया का खरीदा 88 का बेश दिया यह किसके वराबर है 352 दसमलो आठाट यह कितना गुना है आठ चोगा 32 चार गुना के लगबग है लेकिन एठासी पाइसा भी है इट मिंस चार्जों के आसपास आएगा मज़ा लो कि मर्चेंटे सोल इस आइटम 75 रुपया का प्रॉफिट परसेंटेज इकॉल टू कॉस्ट प्राइज अब मज़ा आएगा देखना एक मर्चेंट ह है वो अपने सेल को कितने का बेच रहा है 75 रुपयगा एसपी इकॉल टू 75 प्रॉफिट परसेंटेज प्रॉफिट परसेंटेज जो है वो किसके बराबर है सीपी के पराबर है तो इसका कॉस्ट प्राइज कितना होगा प्यारे पेचो प्रॉफिट परसेंटेज होता क्या अरे SP माइनस CP अपन CP एक्वल टू इंटू हंड्रेट एक्वल टू तो CP अब आपको पास इतनी वालू नहीं निकाल लो अरे बाइस SP की जग्वा क्या रख दो कि 75 आपन CP इंटू हंड्रेट एक्वल टू सीपी आजायेगा तो क्या हो स्क्वाइर माइनस हंड्रेट सीपी प्लस प्लस नहीं हंड्रेट सीपी माइनस 75 क्वाड्रेटिक बन गया सॉल्व कर लो इकल टू जिरो कितना कर देजी पच्छत्तर सो है कि पचीशत्तर होता है सीपी स्क्वाइर प्लस डेड़ सो सीपी माइनस पचास सीपी माइनस पचात्तर सो यह आजाएगा सीपी सीपी प्लस डेड़ सो माइनस पचास सीपी प्लस डेड़ सो तो भाइस अब निंगेटी वाला तो सीपी लेंगे नहीं सीपी लेंगे पॉश्टी वाला तो सीपी के व सेम का में बार्टिकल वाज शोल नौच चानबे अब यह होमवर्क रहेगा तुम्हारा कि एकदम सेम का में कॉड्रिटिक जन्रेट होगे अंसर निकाल लेना सत्रा का में करो गए सेम यह भी है तो सत्रह और आठारे आपका हूमवर्क भाई क्योंकि सेम पैटन पर और अगर आप कर लेते हैं तो मैं आपको कल बताओंगा और बाकि इसके आगे हम लोग हूंवर्क है इसे ज्यादा लंबी क्लास भी बनाने कोई जरूरी नहीं नहीं है इतनी चीजा ठीक है तो उम्मीद करता हूँ कि चीजी आपको समझ में आई होंगी इसी तरह से मेरे साथ पकड़ के चलिएगा profit loss आपको बहुत अच्छे तरीके से सिखा दूँगा और उतना सिखा दूँगा कि आप exam में question आएगा तो बहुत आसानी से कर लोगे बहुत आसानी से ठीक है तो चलि love you all and Jain